गीता की बातों को मानने से जीवन बदल जाता है इसका अनुसर्ण करने वाले व्यक्ति को हर काम में सफलता मिलती है आईए जानते हैं श्रीमत भागवत गीता के अन्मोल मंत्रों के बारे में श्रीमत भागवत गीता में भगवान कृष्ण के उन उपदेशों का वर्णन है जो उन्होंने महाभारत युद्ध के दौरान अर्जुन को दिया था गीता में दिये उपदेश आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं और मनुष्य को जीवन जीने की सही राह दिखाते हैं माना जाता है कि गीता की बातों का अनुसर्ण करने से जीवन बदल जाता है और व्यक्ति को हर काम में सफलता मिलती है आए जानते हैं श्रीमत भागवत गीता के उन अन्मोल मंत्रों के बारे में जो हमें जीवन की कई अहम बाते बताते हैं गीता की अहम बाते गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कि किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए मन पर नियंत्रन रखना बहुत जरूरी है काम करते वक्त अपने मन को हमेशा शांत और स्थिर रखना चाहिए क्रोध बुद्धी का नाश करता है और इसकी वजह से बने-बनाए काम भी बिगड़ जाते हैं इसलिए मन को शांत रखने का प्रयास करें श्रीमद भागवत गीता के अनुसार हमें कोई भी कर्म बिना फल की इच्छा के बिना ही करना चाहिए अगर किसी कार्य में सफलता प्राप्ट करना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ अपने करमों पर ही केंद्रित करें मन में कोई भी अन्य विचार आपको आपके लक्षे से भढ़का सकता है गीता के अनुसार व्यक्ति को कभी भी अपने कर्मों पर संदेह नहीं करना चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति खुद का सर्वनाश कर बैठता है इसलिए सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो जो भी कार्य करें उसे पूरे विश्वास के साथ बिना किसी संदेह के पूरा करें गीता में श्री क्रिश्न कहते हैं मनुष्य को किसी भी वस्तु के प्रती अत्यधिक लगाव नहीं रखना चाहिए यह लगाव ही मनुष्य के दुख और असफलता का कारण बनता है अत्यधिक लगाव से व्यक्ति में क्रोध और दुख का भाव उत्पन होता है इसकी वजह से वह अपने कर्म पर केंद्रित नहीं कर पाता है इसलिए मनुष्य को अत्यधिक लगाव से बचना चाहिए यह सीख देते हुए कृष्ण ने अर्जुन को कहा था कि है अर्जुन तुम निडर होकर युद्ध करो अगर युद्ध में तुम मारे गए तो स्वर्ग मिलेगा और अगर जीत गए तो धर्ती पर राज मिलेगा इसलिए अपने मन से डर को खत्म कर दो